मैं देख रहा हूं कि आप में से बहुत लोग चुनाओ लड़ने का होसला भी खो चुके हैं और मैंने सुना है मैंने सुना है बहुत लोग बहुत लोग पिछली बार भी सीट बदली इस बार भी कुछ सीट बदलने के फिराक में है और मैंने सुना है बहुत लोग अब लोकसाभा के बजाए राजसाभा में जाना चाहते हैं तो स्थित्यों का आकरन करके वो अपना अपना रास्ता ढूंद रहे हैं अधिन अधिक जी राश्पती जी का भाशन एक प्रकार से पत्थों के आधार पर हकीकतों के आधार पर एक बहुत बड़ा दस्तावेज हैं जो देश के सामने राश्पती जीने प्रस्तावेज और इस पूरे दस्तावेज को आप देखेंगे तो उन हकीकतों को समेटने का प्रयास किया है जिससे देश की स्पीड से प्रगद्य कर रहा है किस केल के साथ गतिवीधियों का विस्तार हो रहा है उसका लेखा जो खा आधनियरास्पती जी ने प्रस्तुत किया है अधन रास्पती जी ने भारत के उजवल भविश्य को धान में रखते भी है चार मजबूत स्तंभों पर हम सब का धान केंद्रित किया है और उनका सही सही आकलन है कि देश के चार स्तंभ जितने जादा मजबूत होंगे जितने जादा विक्सित होंगे जितने जादा समरद्ध होंगे हमारा देश उतना ही समरद्ध होगा उतना ही तेजी से समरद्ध होगा और उनका ने इन चार स्तंभों का उलेक करते भी है देश की नारी शक्ति, देश की युवाश शक्ति, देश के हमारे गरीब भाईब है और देश के हमारे किछान, हमारे मचवारे, हमारे प्रशुपाला को, उनकी चर्चा की है इनके ससक्तिकन के माध्यम से, राष्ट के विक्सित भारत के लक्षो प्राप्त करने के जो राह है, उसका स्पष्ट दिशानिर देश, आदेने रात्पती ने कहा है अच्छा होता है हो सकता है आपके हां फिशनमेन माइनोरिटी के नहों हो सकता है आपके हां पशुपालग माइनोरिटी के नहों हो सकता है किसान आपके हां माइनोरिटी में नहों हो सकता है कि आपके हां माइनोरिटी में नहों हो सकता है कि आपके हां युवार में नहीं होती है कब तक फुकुर में सोचते रहोगे कब तक समाज को पाटते रहोगे सब सिमा करो सिमा करो बहुत दोड़ा देश को